जैमात दी जो सो भाग्यावति इस्त्रियाँ इस करक्च तुर्थी के वर्थ को करके साइकाल विदी से पूजन करेंगी वे अचल सुभाग्याव धन पुत्तर तथा बड़े भारियस को प्रापत होंगी करक इस मंत्र को पढ़ कर दूद अथवा जल से भरा हुआ कलस लेकर उसमें पंच रतन डाल करके ब्रहमन को देवें और कहें कि हे गनेश जी इस करवा के दान से मेरे पती बहुत काल तक जीवित रहें मेरा सुभाग्य सदा बना रहे शुआगन इस्तियों को भी देवे और उनसे लेवें भी इस प्रकार से सुभाग्य की इच्छा रखने वाले इस्तियां जो भी इस करवा चोत के वर्द को करेंगी वह सुभाग्य उत्तर तथा अंचल लक्षमी को प्रापत होंगी मांधाता कहने लगे कि जिश्य में अर्जुन नीलगिरी पर तब के लिए चले गए तो उनके पीछे द्रोपती खिन मन होकर के चिंता करने लगी कि अर्जुन ने बड़े कठिन करम का प्रारम कर दिया है किन्तु विगन डालने वाले स्तुरू अनेक हैं इस प्रकार की चिंता करके स्री किर्शन जी से विगनों का नाश करने का उपाए पूछने लगी द्रोपती ने कहा कि है सरवग जगत के नाथ आप मुझे कोई ऐसा वर्थ बताने की करप्या करें जिसके करने से सभी विगन जो है नाश को प्रापत हो जाएं स्री किर्शन जी ने कहा कि है माह भागे स्री पार्वती जी ने भगवान संकर से यही परसन किया था तब स्री भगवान ने पार्वती जी से जो कहा था है वारारा है वही करक्च तूर्थी का वर्थ मैं तुम से कहता हूँ तुम ध्यान पूर्वक सुनो जो सब प्रकार के विगनों को दूर करने वाला है स्री पार्वती ने कहा कि ही भगवन ये करक्चो तुर्थी का वर्थ किस प्रकार का है तथा इसका विधान क्या है और पहले इस वर्थ को किस ने किया है तब संकर जी बोले कि ही पार्वती अनेक प्रकार के रतनों से सुभाइमान चांदी और सोने के भवनों से भरे विद्वान पुरुषों से सुभाइमान लोकों को वश्मे करने वाली दिव्वेस्तियों से सुभाइमान जहां पर सदेव बेद धवन्य होती है ऐसे सरग से भी रमनिक मनोहर सुक्रपुष्ट की बात है जिसे आज कल दिल्ली सहर कहते हैं इसी सुक्रपुष्ट में एक बेद सर्मा नाम का ज्यानी ब्राहमन रहता था उसकी पतनी का नाम जो है लीलावती था उसके महा प्राकर्मी साथ पुत्तर और संपूरुन लक्षनों से युक्त वीर्वती नाम की एक कन्या उत्पन हुई उसकी आँखे नील कमल के समान और मुक्ष जो है चंद्रमा के समान था उसके विवाह के योग्य समय आ जाने पर वेद सर्मा ने एक वेद सास्तर के ग्याता विद्वान ब्रहमन को विवाह विदी से उसे परदान कर दिया इसके पच्चात वीर्वती ने अपने भाईयों की इस्त्री जो उसकी भावियां थी उनके साथ गोरी का वर्थ किया फिर कार्तिक किर्षन पक्स की चतूर्थी के दिन वर्तो पास करके साइं काल में सनान कर सभी ने भक्ती भाव से वट के व्रक्ष का चित्र बना कर उसके नीचे संकर जी गनेश जी और स्वामी कार्तिकिय के साथ पार्वती जी का चित्र बनाया और ओम नमो शिवाए इस मंतर से गंद पुष्प और अक्स्तादी से गोरी का पूजन किया फिर शिव जी गनेश जी तथा सडानन का अलग अलग पूजन करते हुए पकवान अक्स्त तथा दीपक से युक्त दस करुए और गेहूं के पिसान और गुड से बने हुए पकवान तथा और भी अनेक प्रकार के फल आदी भोज्ये पदार्थों को अरपन करके अरग देने के लिए चंद्रमा के उदे होने की प्रतिक्षा करने लगी तो इस बीच में वीर्वती वाला जो है भूख प्यास से बड़ी पीडित हुई भूख को सहन ना करते हुए मुर्चित होकर गेग गिर पड़ी तब उसके भाई जो है रुदन करने लगे चिंता करने लगे वीर्वती के मुख पर पाणी के छिंटे मारे पंखे से हवा की तो उसको कुछ होंसाया फिर भाई जो है वीर्वती को अपनी बहन को दांड सा बंदाने लगे कहने लगे कि बहन चिंता मत करो थोड़ी देर में ही चंद्रमा उधे होने वाले हैं और तुम फिर चंद्रमा को अरग दे करके जो है भोजन कर लेना भाईयों ने बहन को डांड सा तो भंदा दी होंसला तो दे दिया परन्तु भाईयों को पता था कि चंद्रमा उदे होने में तो अभी बहुत समय है और जब तक चंद्रमा उदे होगा नहीं तब तक बहन जो है कुछ खाए पीएगी नहीं और तब तक तो ये भूग प्यास से वैसे ही मर जाएगी भाईयों को बड़ी चिंता हुई सोचने लगे क्या किया जाए तो बहन को बचाने के लिए भाईयों ने एक विशेश योजना बनाई जल्ती हुई लकड़ी लेकर के उसके आगे कपड़ा लगाया और ऐसा दर्शे बना दिया की दूर से देखने में लग रहा था की जैसे चंद्रमा निकल रहे हैं और बहन से कहने लगे कि बहन देखो चंद्रमा उदे हो गए हैं तो वीर्मती ने उस नकली चंद्रमा को ही असली जान लिया और उस नकली चंद्रमा को ही अरग दे करके जो है उसने भोजन कर लिया जिससे उसका वर्त जो है दुसित हो गया वर्त के दुसित हो जाने के कारण उसका पती जो है मर्त्यू को प्रापत हो गया तब वीरवती ने अपने पती को मरा हुआ देखकर पुन्ने सिर्जी का पूजन किया और एक वरस तक निराहार वर्त किया और अपने पती के मरतक श्रीर को जो है तेल में रखवा दिया वर्त के समापत होने पर फिर करवाचोत आया वीरवती ने पुरवोक्त विधान से फिर करवाचोत के वर्त को किया तो उस दिन देव कर्ण्याओं के साथ इंद्रानी भी करवाचोत की वर्त कथा सुनने के लिए मंदिर में आये हुई थी तो वीर्वती ने इंद्रानी को पहचान लिया वीर्वती इंद्रानी के पास गई और वीर्वती ने इंद्रानी से कहा कहें इंद्रानी आप मेरे भाग्ये से आज यहां मंदरे में आई हैं और मैंने आपको पहचान लिया आपके दर्शन हुए पिछले वरस जो मैंने अपने पिता के घर में करवा चोच का वर्थ किया तो मेरे पती मिर्त्यू को प्रापत हो गए मैं नहीं जानती किस पात करम से मेरे को ऐसा बुरा फल मिला है हे मातेश्री हमारे भाग्ये से आज आज आप मंदर में आई हैं हमारे पती को जीवित करने की करप्या कीजिए इंदराणी ने कहा कि है सुभे गत वरस जो तुमने अपने पिता के घर में करवा चोच का वर्थ किया था तो बिना चंदरमा के उजे हुए ही तुमने अरग दे दिया था जो चंदरमा तुने देखा था वो असलिए चंदरमा नहीं था ओ तो तो तेरे भाईयों ने जो है नकली दर्शे बनाया था इसलिए तुमारा पती जो है मृत्यों को प्रापत हुआ अगर अब भी तुम यतन के साथ करवाचोथ का वर्थ करती हो तो उसके पुन्ने के परताब से मैं तुम्हारे पती को अवश्य ही जीवित कर दूँगी श्री क्रिशन जी कहने लगे कि ही द्रोपती इंद्रानी के ये वचन सुनकर विर्वती ने विदी विधान के साथ ये करवाचोथ का वर्थ किया इस प्रकार इस करवाच तुर्थी के वर्थ के करने से इंद्रानी ने परशन होकर के जल्क के द्वारा अभी सिंचन करके उसके पती को जीवित कर दिया वह देवताओं के समान हो गया इसके पस्टाथ विर्वती अपने पती के साथ घर आकर आनद करने लगी विर्वती के वर्थ के परभाव से उसका पती जो है धन धानने पुत्तर तथा लंबी आयू को प्रापत हुआ इस प्रकार कृष्ण जी कहते हैं कि को सुनकर द्रोपती ने भी इसकरवा चोथ के वर्थ को किया तो इसी वर्थ के प्रभाव से संग्राम में कोर्वों को जीत कर पांड़ों को एतुले रज्ये की प्रापती हुई और उनके सभी दुख दूर हो गए इस प्रकार जो भी स्वभाग्य वति स्त्रियाँ इसकरवा चोथ के वर्थ को करती हैं और इसका प्णञorigा के प्रताप से उसका पति जो है चरणजीவी होता है लबी आयू को प्रापत होता है कवारी तौन्याओं को भी मन पसंट पती की प्रापती होती है बोली स्री गंडपती महाराज कीजे स्री कृषण चंदर भगवान कीजे